हेलो स्टूडेंट्स बी टू पी चैनल में आपका स्वागत है स्टूडेंट्स आज में आपको कुछ ये जो ड्रोइंग मेरे स्टूडेंट ने बनाई है जतिन उसने मुझे ये ड्रोइंग भेजी और ये उसका रेफरेंस है वो इसमें चाहता है कि जो कमियां है या गलतियां है वो उसे ठीक करें सबसे पहले जतिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जब भी आप शेडिंग करें उससे पहले जो है ड्रोइंग ठीक जरूर कर लें अगर देखिए drawing ठीक नहीं होगी तो आप कितने ही अच्छी shading कर लीजिए लेकिन वो कभी भी अच्छा artwork नजर नहीं आएगा ठीक है आपका अभी शुरुआत है तो बहुत अच्छा काम किया है आपने उस हिसाब से लेकिन अभी इसमें बहुत कमिया है मैं कुछ drawing के बारे में आपको पहले बता देता हूँ shading उसके बाद करेंगे जब भी आप drawing करते हैं तो थोड़ा सा उसके planes जरूर देख लीजिए कि angle planes उसका face का जो है किस दिशा में किस direction में जा रहा है face और उसका proportion क्या है nose और mouth जो है कितने difference पे है इसी तरह से eyes का distance बीच में क्या है जैसे यहां पर देखिए यहां पर काफी लगबग दो ढ़ाई eyes का difference है इसके अंदर देखिए आपका यहां पर एक eye का difference है तो यह कितनी बड़ी mistake है तो यह मैं आपको अभी बता रहा हूँ देखिए यह देखिए इसका direction क्या है सबसे पहले आप देखिए इसका direction चेरा जो है इसका face है किस तरफ direct कर रहा किस तरफ इसकी direction है suppose मैं यह एक line की help से आपको समझा रहा हूँ यह देखिए और जबकि आपके artwork में यह देखिए अगर मैं यह line यहां पर लेता हूँ तो इसका center point जो head का है और यह आपका head का center point कहां आ रहा है तो यह आप clearly देख सकते है eye का difference यहां से eye जो है कितनी distance पे है ठीक है इसी तरीके से मैं आपको यह eye का बता रहा हूँ देखिए इस type से आप अपनी जो गलतिया है एक बार जरूर देख लें drawing में उसके बाद ही आप इसमें आगे shading करें तो यह एक basic जो cross line है face की इसको आप जरूर लगा के देख लें किसी भी drawing के अंदर उसके बाद फिर आप face को draw करें तो देखिए आप कितनी बड़ी mistake जो है drawing के अंदर है तो सबसे पहले जो है इसकी आप drawing ठीक कीजिए उसके बाद ही आगे shading पर ध्यान दें अगर drawing ठीक नहीं होगी तो बिलकुल भी artwork हमें अच्छा नहीं लगेगा किसी भी देखने वाले को अच्छा नहीं लगेगा आपको खुद को भी अच्छा नहीं लगेगा उसके बाद आप इसमें यहां से कितनी height है इसकी अलग अलग इसके कितना इसको आप divide कर सकते हैं फिर आप चेक कर सकते हैं यहां से इसका distance कितना है eyes का उसके बाद फिर यहां पर आप line आप यहां पर draw करके देख सकते हैं कि यहां से यहां, यहां से यहां कितना difference है फिर इसी तरीके से आप देखिए यहां पर एक line draw कीजिए तो यह distance कितना है, यहां से यह distance कितना है, यहां में यहां पर कितना इसको आप subdivide कर लीजिए, इस vertical line को, इसी तरीके से आप इस तरफ भी ऐसे ही करेंगे अंदाजे से आप एक imaginary line आप अपने mind में draw करके देख सकते हैं या एक pencil रखके भी इसको vertically या horizontally देख सकते हैं यह देखिए तो यह जब एक drawing lines, planes यह आप देखना सीख जाएंगे तो आप ठीक से draw कर पाएंगे तो अगर drawing ठीक होगी उसके बाद भी फिर आप shading पर जाएंगे तो सबसे पहले आपको यह drawing ठीक करनी है तो आप मुझे एक बार दोबारा से यह drawing बना कर दिखाएं उसके बाद फिर shading के बारे में मैं बताऊंगा आपको और उसके बाद इसमें और देखिए कमियां बहुत हैं यहां पर यह जो है इसका level कान का level देखिए आप जो आपने drawing बनाई है उसमें यहां पर एक line रखता हूँ मैं यह देखिए और यहां पर आपका जो ear है कान है यह बिल्कुल यहां space बहुत काम है इसी तरीके से इस तरफ इसी तरह से आप इसे अपनी drawing को ठीक कीजिए थोड़ा सा planes को देखकर उसके बाद फिर shading पर द्यान दीजिए देखिए अब यहां पर gap कितना यह वाला part जादा है यह कम है आपका इसमें यह वाला part कम है और यह वाला part जादा है ठीक है क्योंकि यह center में यह गलत आया हुआ है eyes को इधर आना है थोड़ा सा सारा angle चेंज हुआ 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 है तो एक बार आपी से चेक कीजिए उसके बाद फिर shading के बारे में बात करेंगे मुझे यकीन है अब आपी से बहुत अच्छे से कर लेंगे चलिए all the best दोवारा से बनाके मुझे भेजिए ठीक है ठीक यू